नमस्कार प्रोग्रामर्स, तो अभी तक हमने क्या किया कि हमको जो डेटा चाहिए था वो हम फैच करके ला चुके हैं यहाँ पर, और इसको हमने चेक भी कर लिया है। सिंपली हमने कमेंट जो लाइन की है इसी की मदद से हमने चेक भी कर लिया है कि डेटा आ चुका है। अब हमारा काम क्या है सिंपली कि ये सारा डेटा हम ले चल के प्रोफाइल में सेट करें। तो अब ध्यान रखो यहाँ पर हमको कोई भी लूप चलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा डेटा जो है वो सिंगल डेटा है। तो हम कस्टमर प्रोफाइल पे चलते हैं और यहाँ पे जो कुछ डेटा हमें सेट करना है वो यहाँ पर करना है। तो हम ऐसा करते हैं कि इसके लिए एक बार हम इसको अनकमेंट करते हैं एंड एक बार इसको रिफ़्रेश करते हैं। ऐसा करने का रीज़न क्या है, हमें सारे फील्ड यहाँ पर मिल गए तो आसानी से हम कॉपी पेस्ट कर पाएंगे। ठीक है, तो अपनी फाइल पे चलते हैं। सो यहाँ पर हमें करना क्या है, सारे के सारे डिटेल्स हमें दिख ही रहे हैं। हम यहाँ से शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें डेटा चाहिए है, तो ये नेम है, यहाँ पर हम सिंपली पीएचपी टैग लिए। और अब ध्यान दो, हमें जो डेटा चाहिए है वो मिल कहाँ से रहा है असल में, डॉलर और डॉलर के साथ में जो हमारे आ, क्या कहते हैं एरे का नाम है, वो एरे का नाम क्या है, प्रोफाइल डेटा। और आप एक चीज़ यहाँ पर देखो, प्रोफाइल डेटा में जो डेटा हमें मिल रहा है वो मिल रहा है कहाँ पर, जीरो इंडेक्स के फील्ड पे मिल रहा है। मतलब कि अगर हम अभी यहाँ पर केवल, एक मिनट फ़ोन आ गया, तो थोड़ा सा मैंने वीडियो पॉज कर दिया था एंड मैंने टाटा की ग्रैंड कॉफ़ी फ़िल्टर वाली मंगाई थी, थोड़ा उसको ट्राई करने चला गया था। तो कॉफ़ी तो हालांकि बन नहीं पाई क्योंकि मैंने बिना पूरी इंक्वायरी के मंगा तो लिया था, बट उसका कुछ प्रोसेस अलग था, उसको फ़िल्टर करने के लिए अलग तरीका होता है। तो देख तो लिया है, अभी मंगाएंगे फिर देखेंगे कैसे वो बनती है कॉफ़ी, फिर बताऊंगा आपको। तो अभी हम जहाँ पर थे वहाँ से आगे बढ़ते हैं। आ, हम यहाँ पर सिंपली क्या लेकर आने वाले हैं, डॉलर वैल्यू क्यों लिख रहे हैं, कॉपी पेस्ट किया था प्रोफाइल डेटा। प्रोफाइल डेटा में से हमको क्या चाहिए यहाँ पर, प्रोफाइल डेटा में से हमको चाहिए यहाँ पर सिंपली नेम। और अगर सब कुछ सही है तो ये डेटा हमको मिलना चाहिए कहाँ पर, यहाँ पर। तो यहाँ पर एक दिक्कत क्या आ गई, हम एक डेटा को चेक कर लेते हैं और इसको रिफ़्रेश करते हैं एक बार को, फिर हम आगे बढ़ेंगे। पहले तो ये हमको कंट्रोलर में से कमेंट करना पड़ेगा। एक बार रिफ़्रेश करते हैं ठीक है, तो यहाँ पर हमको मिला है एरर। एरर क्यों मिला, चलो देखते हैं। प्रोफाइल डेटा था, ओके। यहाँ पर हम क्या समझने वाले थे, हमको जो डेटा मिल रहा है वो असल में जीरो इंडेक्स पर नेम में मिल रहा है, मतलब कि यहाँ पर दो की है, ठीक है। एक की तो है इंडेक्स और इस इंडेक्स के अंदर सेकंड डायमेंशन पे हमको मिल रहा है नेम। तो फर्स्ट डायमेंशन पे जो है वो है जीरो, सेकंड डायमेंशन पे है नेम। एक बार फिर से हम इसी को रिफ्रेश करेंगे और हम पाएंगे कि हमारा नेम मिल गया, ठीक है, न्यू यूज़र मिल गया। दैट मीन्स कि ये सही है। इसके आगे हम बढ़ सकते हैं आगे, तो इसको हम अनकमेंट कर देते हैं फिर से, सो दैट कि हमको यहाँ से फील्ड मिल जाएंगे सभी के सभी, ठीक है। तो अब हम यही वाला जो कोड है यही हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं बाकी जगहों पर। तो यहाँ पर यूनिक आईडी हमको चाहिए थी, यूनिक आईडी के लिए हमने यहाँ पर पेस्ट कर लिया। यहाँ पर एड्रेस चाहिए था उसके लिए हमने कर लिया, एंड ओहो यहाँ पर एड्रेस वही लिखा रहेगा, यहाँ पर एड्रेस की जगह एड्रेस हो जाएगा। और नीचे कुछ और डिटेल्स हैं जैसे कि ये वाली, तो यहाँ पर जैसे father's name, Aadhaar, mobile number, email, married spouse, married status. तो हम ऐसा करते हैं इसको वन टाइम में करेंगे। यहाँ से हमने लास्ट पे गए एंड ब्रेक से ठीक पहले आए और यहाँ पर हमने कर दिया, ओके गड़बड़ी हो गई, गड़बड़ी हो गई, गड़बड़ी हो गई, हम इस तरीके से नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर देखो ये वाला शॉर्टकट काम नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि अगर हम ध्यान दें तो मोबाइल में सिंगल वैल्यू थी इसलिए, और ईमेल में सिंगल वैल्यू है इसलिए, तो हम यहाँ पर भी डबल वैल्यू कर देते हैं अभी के लिए। और फिर से इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ सब, लास्ट पे गए, यहाँ से ब्रेक से पहले आए एंड अब यहाँ पर हमारा सभी लाइनें सही हैं, यहाँ पर हमने कर दिया पेस्ट, ठीक है। अब यहाँ पे सिंपली हमने डेटा वही वही लाकर रख लेना है जो जो चाहिए है। तो नेम में नेम हो गया, यहाँ पर यूनिक आईडी चाहिए थी, यहाँ से हम यूनिक आईडी ले लेते हैं। आप अपने तरीके से इसको जैसे जल्दी जल्दी करना चाहें कर सकते हैं। एड्रेस में हम यहाँ से ले लेते हैं एड्रेस, तो ये आ गया यहाँ पर एड्रेस। नीचे आते हैं, यहाँ पर फादर्स नेम है, सो हम फादर नेम यहाँ से ले आते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आधार नंबर है, तो हम यहाँ से आधार नंबर ले लेते हैं। एक्चुअली वैल्यूज़ जो होती हैं इनकी स्पेलिंग थोड़ी बहुत गलत हो जाया करती है लिखने में, और उसकी वजह से कभी-कभी परेशानी आती है, तो इसलिए हम यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। चलो मोबाइल को हम लिख लेते हैं ऐसे ही, और मोबाइल के बाद में जो अल्टरनेट मोबाइल है इसको भी हम ऐसे ही लिख लेते हैं, alternate underscore mobile. And email भी आसान है तो ईमेल भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, स्पेलिंग सही होनी चाहिए बस। मैरिड स्टेटस, यहाँ पर हमने मैरिड स्टेटस में ये लिख दिया। एंड स्पाउस नेम में कुछ भी नहीं है, खैर हम यहाँ पर ले लेते हैं। फाइनली ये डेटा हमारा कंप्लीट हो चुका, ठीक है। जितनी हमको डेट चाहिए थी वो हो गई। नीचे जो है ये टेबल वाला डेटा है, उसमें हम कोई भी छेड़खानी नहीं करने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर इतना हो चुका है दैट मीन्स कि हम एक बार यहाँ से फिर से क्या करते हैं, कमेंट कर देते हैं इसको और चलते हैं, रिफ्रेश करते हैं अपना पेज, देखते हैं कितना डेटा सही मिला कितना गड़बड़। यूज़र का नाम मिल गया, उसकी यूनिक आईडी मिल गई, उसका एड्रेस मिल गया, यहाँ पे बाकी सारी डिटेल्स जो थी वो भी मिल गई, father name, Aadhaar number, mobile, alternate और सारी चीज़ें। आगे बढ़ने से पहले अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसकी ईमेल आ, क्या कहते हैं, इमेज भी लाकर शो ही करा लेते हैं। इसके बाद में हम नीचे वाला वर्क करेंगे। और कुछ चीज़ें और रह जाती हैं, जैसे कि मैरिड स्टेटस जीरो जहाँ पर आ रहा है वहाँ पर हमको क्या दिखा देना है, अनमैरिड, और दूसरा वन आए तो मैरिड, और यहाँ पर फिर स्पाउस नेम, ठीक है। ये स्पाउस नेम हम दिखाएंगे ही दिखाएंगे, बाकी इसमें हम फालतू में इतने लॉजिक्स नहीं लगाने वाले हैं। तो अभी हमको इमेज चाहिए, तो इमेज के लिए क्या करते हैं, आपको याद होगा ही, हमने अभी थोड़ी देर पहले ऑल कस्टमर डिटेल्स वाले पेज पे, यहाँ पर ऑल कस्टमर डिटेल्स वाले पेज पे इमेज लिया था, ये दिख रहा है ये वाली लाइन, यही आ, ये वाली लाइन, ठीक है, यही सेम टू सेम टैग हम पूरा का पूरा यहाँ से कॉपी पेस्ट करने वाले हैं, सेम टू सेम पूरा का पूरा, ठीक है। यहाँ से लेकर इमेज टैग हो रहा है यहाँ तक, इसको हम कॉपी करते हैं। क्यों? क्योंकि हमको चाहिए है इमेज, और कहाँ चाहिए हमें, हमारे कस्टमर प्रोफाइल में चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा सा ऊपर आते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर इमेज पहले से यूज हुई पड़ी है, ये रहा, ठीक है, ये टैग है जहाँ पर इमेज पहले से यूज हुआ पड़ा है। तो हम इसको डिस्टर्ब नहीं करते हैं, इसको बस हम कमेंट कर देते हैं, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। और यहीं पर हम अपना वाला कोड पेस्ट कर देते हैं जो हमारा कोड है। तो हमने पेस्ट किया। अब यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ें चेंज है। चेंज क्या है, एक तो ये कि डॉलर वैल्यू की जगह पे यहाँ पर हम लेने वाले हैं क्या, प्रोफाइल जीरो इंडेक्स। तो कंडीशन सेम टू सेम रहेगी। हमने यहाँ पे कंडीशन दिया कि प्रोफाइल डेटा में अगर image equal to equal to null आ रहा है तो के केस में हम अपलोड्स में कस्टमर में डिफ़ॉल्ट डॉट पी एन जी जो है वो शो कराएंगे। अदरवाइज हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो कस्टमर की प्रोफाइल है वही शो कराएंगे, बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़ रहने देने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने प्रोफाइल के लिए जो क्लास लिया था वो भी हम सेम टू सेम दे देते हैं। ये थी क्लास, तो हम यहाँ पर क्लास यही वाली दे देते हैं जो ली गई थी, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें सेम टू सेम रहने देते हैं। अल्ट में अगर हम देना चाहें तो हम यूज़र का नेम दे सकते हैं, जो भी यूज़र का नेम है। तो इसके लिए अल्टरनेट में हम यही सेम टू सेम चीज़ कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। इमेज में आपको ए एल टी टैग के बारे में पता होगा, अगर नहीं पता है तो जान लेते हैं, अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट करके बताइए। ए एल टी क्या है, अल्टरनेट नंबर, अल्टरनेट नेम, मतलब कि इन केस अगर इमेज का पाथ गड़बड़ है तो उसकी जगह पे हमको क्या दिख जाएगा, ये अल्टरनेट नेम दिख जाएगा, ठीक है। अब आपको दिख रहा है हम कैसे रीयूज कर ले रहे हैं कोड का। चलो इसको एक बार हम रिफ्रेश करके यहाँ पर देखें कि क्या मिलता है।
तो इसका कोई भी इमेज था नहीं, इसलिए क्या हुआ, यहाँ पर डिफ़ॉल्ट वाली इमेज हमको मिल गई, ये चीज़ सेट हो गई। अब बात रह जाती है यहाँ पर मैरिड स्टेटस की, तो इसको भी हम ठीक कर लेते हैं कि अगर जीरो मिल रहा है तो हम यहाँ पे अनमैरिड दिखाएंगे और वन मिल रहा है तो मैरिड दिखाएंगे। इसके लिए भी हम सिंपली क्या यूज करने वाले हैं, टर्नरी ऑपरेटर। तो इसके लिए हम आते हैं कहाँ पर, आ, नीचे आते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर है मैरिड स्टेटस का, ये रहा मैरिड स्टेटस के लिए, ठीक है, यही कोड है। तो इसमें हम क्या करते हैं, हमने यही वाला कोड जो मैरिड स्टेटस है यही ले लेना है। अब इसको लेने से पहले इसको हम यहाँ से कट करते हैं और सबसे पहले क्या देखते हैं कि इसका डेटा टाइप कौन सा है। तो वेर डंप हमने कॉल किया, इसके अंदर ये वैल्यू डाल दी, ठीक है। वेर डंप के अंदर ही हमने सिंपली कॉपी पेस्ट कर दिया जो हमारा कोड था, ये वाला पूरा का पूरा, ठीक है। और बस हम क्या देखना चाहते हैं कि वो जीरो और वन जो आ रहा है वो किस फॉर्मेट में आ रहा है, स्ट्रिंग है कि इंटीजर है। तो ये एक स्ट्रिंग है, ठीक ठीक है। तो इतना क्लियर हो गया। तो हम एक बार फिर से कंट्रोल जेड करते हैं और फाइनली यहाँ पर हम टर्नरी ऑपरेटर का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। तो हमने करना क्या है, हम क्या कहने वाले हैं कि अगर प्रोफाइल डेटा मैरिड स्टेटस अगर इक्वल टू इक्वल टू है किसके, जीरो के, और ये जीरो कैसा है, स्ट्रिंग जीरो है। अगर ऐसा है तो जीरो है तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे अन डैश में मैरिड, ठीक है। अदरवाइज के केस में यहाँ पर हम लिख देंगे क्या, मैरिड। हो गया हमारा काम। एक बार इसको हम रिफ्रेश करें तो हम रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पर दिख रहा है मैरिड स्टेटस में क्या आ गया, अनमैरिड आ गया। और यहाँ पे अगर वन होता तो मैरिड आ जाता। चलो एक बार हम अपने टेबल में चलते हैं, डेटाबेस में चलते हैं और कुछ रिलेवेंट डेटा लाकर फिर चेक करते हैं। तो कस्टमर टेबल पे आए, यहाँ पे देखते हैं किसका स्टेटस जो है वो मैरिड है। तो स्टेटस में अगर हम चले मैरिड स्टेटस, किसी का स्टेटस मैरिड है ही नहीं। वेरी गुड, मतलब हमने अभी तक कोई ऐसी डिटेल फिलअप ही नहीं की। कोई बात नहीं, चलो एक हम न्यू रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं मैरिड के साथ में। तो अगेन हे सुशील कस्टमर नेम और हम कुछ भी डिटेल डाल देते हैं बाकी सारी चीज़ों के लिए। आ, यहाँ पर कुछ इस तरीके का नंबर ये छोड़ देते हैं और यहाँ पे हम ले लेते हैं मैरिड एंड मैरिड में हम दे देते हैं ए बी सी, ठीक है। और इमेज भी एक ले लेते हैं सो that कि इस बार को बाकी सारी चीज़ें हमको सही सही मिल जाए। तो मान लो हम इमेज ले लेते हैं ये वाली, ठीक है, और सबमिट किया।
डिटेल आ गई, अभी क्रेडिट डेबिट कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है। इमेज आ गया, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और देखते हैं डिटेल। ये इमेज सही मिल गई हमको, ठीक है। स्टेटस भी हमको मैरिड मिल गया और यहाँ पर स्पाउस नेम मिल गया। दैट मीन्स कि ये चीज़ हमारी क्लियर हो गई कि सही है। तो प्रोफाइल जो सिंगल प्रोफाइल है इसका आधा काम तो हो गया कि हमने डिटेल्स ये पूरी पूरी शो करा ली। अब दूसरा हमारा जो काम बचता है वो बचता है ट्रांजैक्शन टेबल वाला। transection टेबल में भी ज़्यादा कुछ नहीं करना है, पहले तो हम ये हेडिंग जो है ये चेंज कर लेते हैं। तो हम नीचे आते हैं इसी वाली फाइल पे, जो हमारा कस्टमर प्रोफाइल वाली फाइल है, इसी पे हम नीचे आते हैं एंड यहाँ पे सबसे पहले इस हेडिंग को हम सही कर लेते हैं। तो transection टेबल पे अगर हम चाहें यहाँ पर तो यूज़र का नेम दिखा सकते हैं। यूज़र का नेम दिखाने के लिए हमको सिंपली करना क्या पड़ेगा, यही जो नेम वाला है टैग पूरा, यही हम कॉपी पेस्ट कर लेते। इतना हमने लिया कॉपी। एक चीज़ और देखो, जल्दी से वहाँ पहुँचने का तरीका, अभी मैंने उसको कट किया था, दैट मीन्स कि कंट्रोल जेड करूँगा मैं वहाँ पहुँच गया, ठीक है। और फिर कंट्रोल वाई करके मैंने पेस्ट कर दिया, समझे। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एपोस्ट्रोफी एस, तो इसका मतलब हो जाएगा कि जो भी नाम है, जैसे मान लो हे सुशील, हे सुशील्स ट्रांजैक्शन डिटेल्स, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ आ जाएगा असल में, इस करे तो हे सुशील्स ट्रांजैक्शन डिटेल यहाँ पर आ गया, ठीक है। बाकी अब इस टेबल में हमको डिटेल चाहिए है, तो टेबल में डिटेल चाहिए मतलब कि हमको फिर से चलना पड़ेगा कहाँ, हमारे वेलकम पे। और वेलकम पे चलने के बाद में हमको डेटा क्या चाहिए है, हमको पूरा कंप्लीट डेटा चाहिए है हमारे ट्रांजैक्शन का। तो यहीं पर हम क्या करते हैं, डॉलर डेटा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, कस्टमर, कस्टमर ट्रांजैक्शंस करके हम ले लेते हैं, ट्रांजैक्शंस करके हमने ले लिया एक की, और इसके बिहाफ पे हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, यही same to same line copy paste करने होंगे, यही same to same line copy paste करेंगे। क्यों? क्योंकि हमको डेटा तो सब चाहिए है, लेकिन हमको जो डेटा चाहिए वो चाहिए है दूसरे टेबल से। तो दूसरा टेबल जो है वो कौन सा है हमारा, ट्रांजैक्शन वाला है। आ, ये रहा हमारे टेबल का नाम। तो हम वापस आते हैं अपने पे, आ, कहाँ गया हमारा, ये रहा, नहीं हम भटक गए, हम भटक गए हमारा ऑल कस्टमर डिटेल्स पे नहीं, ऑल कस्टमर डिटेल्स पे नहीं थे हम, कस्टमर प्रोफाइल पे थे, ठीक है। कस्टमर प्रोफाइल पे आए यहाँ पर, एंड यहाँ पर हमने टेबल का नाम दे दिया क्या, हे सुशील कस्टमर ट्रांजैक्शंस। और ये सारे ट्रांजैक्शंस हमको चाहिए किसके बिहाफ पर है, यूनिक आईडी के बिहाफ पे। मतलब जहाँ जहाँ पर यूनिक आईडी ये वाली मिलेगी जो हमारे कस्टमर की है तो वो सारे के सारे ट्रांजेक्शन हमको दे दे। अगर ऐसा वाकई में है तो चलो हम सबसे पहले ये ट्रांजेक्शन डिटेल्स देख लेते हैं, फिर हम आगे चलेंगे। ठीक है, आपको दिख रहा है हमने फिर से रीयूज कर लिया है उसी कोड का और इको किया। चलो एक बार इसको हम रिफ्रेश करके देखते हैं। यहाँ पर हमको कुछ भी नहीं मिला। क्यों? जाहिर सी बात है इस कस्टमर का कोई ट्रांजैक्शन था ही नहीं। तो चलो हम यहाँ से कोई एक यूज़र लेते हैं जिसके ट्रांजैक्शन हुए हों। ये वाला यूज़र है, हम इसके ट्रांजैक्शन लेते हैं। अब देखो यहाँ पे टेस्ट करने के लिए एक काम हम और कर सकते हैं। यहाँ पर ही सीधे हमने चेंज कर दिया यूनिक आईडी और एंटर करते हैं। इसके ट्रांजैक्शन थे टोटल तीन ट्रांजैक्शन थे, दो कैश के थे, आ, दो क्रेडिट के थे, एक डिपॉजिट का था। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है, दो क्रेडिट और एक डिपॉजिट का ट्रांजैक्शन है। दैट मीन्स कि हमको डेटा मिल चुका और यही चीज़ हमको चाहिए थी। ठीक है, अगर ये मिल चुका मतलब कि अब हम इसको कमेंट कर देते हैं और हमको ये सारा डिटेल कहाँ से मिलने वाला है, कस्टमर ट्रांजैक्शन नाम के किससे मिलेगा, इसकी से मिलेगा। तो अब हम फिर से कहाँ चलते हैं, हमारे ऑल कस्टमर डिटेल्स पे, ऑल कस्टमर कह रहा हूँ, कस्टमर प्रोफाइल पे चलते हैं और यहाँ पे हमें इसी वाले टी आर लूप को घुमाना है। तो अब अगर हम रीयूज करना चाहें कोड को तो आपको पता है ऑल कस्टमर डिटेल्स वाले टेबल में हमने लूप घुमाया था। दिख रहा है ये कोड, यही सेम टू सेम कोड हम यहाँ से कॉपी करते हैं और चलते हैं कस्टमर प्रोफाइल में और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, बस यहाँ पर हमको चेंज क्या करना है, ये डेटा चेंज करना है। तो चलो इस डेटा के लिए हम जो लेकर आ रहे थे वैल्यू कस्टमर ट्रांजैक्शन वही ले आते हैं। क्या दे दिया हमने, कस्टमर ट्रांजैक्शन दे दिया एंड यहाँ पर हमने कस्टमर ट्रांजैक्शन दे दिया एज ए वैल्यू। ठीक है, और यहाँ पर हमको बंद करना है तो हम यहाँ पर बंद करने के लिए भी चाहें तो यहाँ से हम कोड ले सकते हैं नीचे से, क्योंकि यहाँ पे हमने कमेंट वगैरह पहले से ही लिख रखा है। तो यही वाला कोड हमने कॉपी कर लिया और यहाँ पे क्या किया, पेस्ट कर दिया। ठीक है, मतलब कि हमारा फॉर ईच और इफ़ कंडीशन हमको बंद करना तो हमने बंद कर दिया। बात रहेगी डॉलर वैल्यू की, तो डॉलर वैल्यू में हमको जो डेटा मिल रहा है वो अगर हम चेक करना चाहें तो यहाँ से चेक कर सकते हैं एक बार को। चलो चेक कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। एक बार हम फिर से रिफ्रेश करते हैं, दिख रहा है डेटा सारा मिल चुका है हमें। ठीक है, तीन ही डेटा था और ये डेटा जो मिल रहा है किस फॉर्म में मिल रहा है, असेंडिंग ऑर्डर में, चार पाँच और छः। हमको इस तरीके से नहीं चाहिए, हमको ये डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहिए है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहिए है का मतलब क्या है कि सबसे लास्ट वाली ट्रांजैक्शन जो है वो सबसे ऊपर आए। तो अब इसके लिए हमें थोड़ा सा यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा। क्या चेंज करना पड़ेगा, हम आते हैं अपने कंट्रोलर में। यहाँ पे गेट सिंगल डेटा से हमारा काम नहीं चलने वाला है। हमको चाहिए है कुछ ऐसा मॉडल का मेथड जो कि हमको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर की फैसिलिटी दे। तो हमने अभी प्रीवियसली एक यूज किया था ये, ठीक है, ये वाला है ना, get data by select by order. तो सिलेक्ट में तो हमको सब कुछ सिलेक्ट करना है, लेकिन हमको ऑर्डर बाय करना है। और कोई है यहाँ पर जिसको हमने बनाया हो ऑर्डर के लिए?
नहीं, और तो कोई नहीं यहाँ पर जिसको हमने ऑर्डर के लिए बनाया हो, ठीक है। हम इसी का यूज करते हैं। इसको हमने कॉपी किया, लेकर आए हम वेलकम पे, और यहाँ पे सिंपली क्या करते हैं, जो हमारा ये मॉडल था यहीं पर हम पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अभी के लिए बस क्या ध्यान देना है, ये इतना एरर दे रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको देने दो। हम सिंपली यहाँ पर टेबल नेम हमने बता दिया है, जो सिलेक्ट करना है वो हमें यहाँ पर देना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर सिलेक्ट क्या करना चाहते हैं वो दे देते हैं, एरे में हम दे देते हैं स्टार, ठीक है। दैट मीन्स कि सब कुछ सिलेक्ट करके लेकर आना है। इसके बाद में क्या है, ऑर्डर बाई है और ऑर्डर टाइप है। तो ऑर्डर बाई और ऑर्डर टाइप, ओके, नहीं हो पाएगा, इससे नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पर कंडीशन ही नहीं है वेयर वाली। तो हम ऐसा कर सकते हैं, हम यहाँ पर एक मेथड अलग से और बना सकते हैं इस केस के लिए। तो हम क्या करते हैं, सिंगल डेटा ही है, जो सिंगल डेटा है इसी को हम यहाँ से कॉपी पेस्ट करते हैं। मेथड में ही हम एक नया मेथड बनाने वाले हैं, ठीक है। पेस्ट किया हमने और यहाँ पर हम दे देते हैं get data by where by where and order by, ठीक है। यहाँ पे हमको टेबल चाहिए है, यहाँ पर हमको वेयर चाहिए है, ठीक है, और वेयर के साथ में हमको यहाँ पर सिलेक्ट भी चाहिए होगा, डॉलर सिलेक्ट हमने दे दिया एक, तो क्योंकि सिलेक्ट हमको क्या करना है वो भी हम दे देते हैं, सब चाहिए है कि कुछ स्पेसिफिक चाहिए है ताकि हम मल्टीपल चीज़ों में इसका यूज कर सकें। और यहाँ पर दो वेरिएबल जो हमको चाहिए है ऑर्डर बाई के लिए वो हम यहाँ से ले लेते हैं, यही सेम टू सेम दोनों चीज़ें कॉपी किया, यहाँ पर आते हैं ऊपर और यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया, मतलब कि ऑर्डर बाई और ऑर्डर टाइप भी हो गया। फाइनली हम लेते हैं इसको, ठीक है, और यहाँ पर हमको थोड़ा सा चेंज भी करना पड़ेगा। चेंज क्या करना पड़ेगा, जैसे हमने यहाँ पर चेंज किया है, दिख रहा है ये क्वेरी, यही सेम टू सेम क्वेरी हम कॉपी करते हैं यहाँ से और ले चलते हैं यहाँ पर और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक। तो हमने देखना क्या है, हमने सिलेक्ट किया, फ्रॉम टेबल का नाम है, सही है, और बस यहाँ पर एक चीज़ और कर देनी है हमको, क्या, ये वेयर वाला क्लॉज था, यही वेयर वाला क्लॉज हम कॉपी करते हैं यहाँ से और ले आते हैं यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और इसको हमने कमेंट कर दिया। तो अब ये हमारी क्वेरी पूरी क्या बन जाएगी, select from table name where unique ID equal to unique ID order by unique ID type हो गया असेंडिंग या डिसेंडिंग, ठीक है। ये हमारी क्वेरी बन गई और हम इसको यहाँ से कॉपी करते हैं, ले चलते हैं हमारे वेलकम पे।
और यहाँ पर सिंपली कुछ और करने से पहले हम क्या करते हैं, ये पूरा का पूरा यहाँ तक पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और एक चीज़ हमने गड़बड़ कर दी, क्या गड़बड़ किया, ये दिस मॉडल जो लिखना था वो हमने यहाँ से डिलीट कर दिया है, तो ये भी हमने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। तो अब अगर हम ध्यान दें यहाँ पर तो टेबल का नाम हो चुका है, पहली चीज़। दूसरा हमने सिलेक्ट दे दिया स्टार में सब कुछ, और यहाँ पर क्या देना है, यहाँ पर देना है वेयर। तो यहाँ पर वेयर हमने पहले से ही लिख रखा था, यूनिक आईडी, अगर यूनिक आईडी मिल रही है तो के केस में। और बात रह गई यहाँ पर टाइप की, तो टाइप हम किसके थ्रू देने वाले हैं, तो ऑर्डर बाय हम देने वाले हैं किससे, यूनिक आईडी से। तो यूनिक अंडरस्कोर आईडी हो गई, और साथ में ये कैसा होगा, D E S C, descending order में। बस इतना करना था। अब हम इसको यहाँ से डिलीट कर देते हैं इतना कोड, क्योंकि ये हमने बस फील्ड देखने के लिए लिया था कि कितने आर्ग्यूमेंट्स हमारे इस मेथड में होने चाहिए, ठीक है। तो अगर ये हो गया है देन हम फाइनली अब एक बार इसको फिर से चेक करेंगे। क्यों? क्योंकि हमको डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहिए है और वेयर क्लॉज के साथ में चाहिए था। तो चलो एक बार फिर से हम रिफ्रेश करते हैं। डेटा हमको मिल रहा है चार पाँच छः, चार पाँच छः तो मिल रहा है, बट एक बार हम ये देख लें कि कस्टमर ट्रांजैक्शन में ही है, ठीक है। और हमने डीसेक दिया हुआ है, ये भी ठीक है, ओके। और अगर हम यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर दे देते हैं तो क्या करेगा, एसेक एंड रिफ्रेश करते हैं। कुछ गड़बड़ी तो हो रही है <clears throat> क्योंकि ये हमको चार पाँच छः पे दे रहा है, लेकिन हमको चार पाँच छः से नहीं चाहिए। एक बार हम कस्टमर प्रोफाइल में देख लें, यहाँ पर भी हमने वैल्यू प्रिंट कराई थी, इसको अभी के लिए हम कमेंट करते हैं। वैसे वो वहाँ तक जाएगा भी नहीं, बात यहीं पर आकर रुक जाएगी। तो हमने यहाँ पर सब कुछ सिलेक्ट किया है, ठीक है, और हमने ऑर्डर बाय यहाँ पर डिसेंडिंग किया था। एक बार हम ये देख सकते हैं कि हमने जो नीचे वाले में डिसेंडिंग के लिए लिखा था वो क्या लिखा था, हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए था। <clears throat> ऑल कस्टमर प्रोफाइल पे आए और यहाँ पर हम देखें डीसेक ही लिया था हमने, ठीक है, डीसेक ही हम यहाँ पर भी दे रहे हैं, डीसेक ही हम यहाँ पर दे रहे हैं। एक बार फिर से हम कंट्रोल शिफ्ट आर के साथ में प्रेस करते हैं, चार पाँच छः दे रहा है। ट्रांजैक्शन में अगर हम आकर देखते हैं तो चार पाँच छः, कुछ गड़बड़ी है। आईडी चार पाँच और छः, आईडी चार पाँच और छः, eight seven eight seven eight seven का है, ओके ठीक है, ये तीन ट्रांजैक्शन थे, ठीक है। यहाँ तक तो ठीक है कि ये हमको दे रहा है कुछ इस तरीके से, लेकिन कुछ तो गड़बड़ी हो रही है कि ये हमको जो कंप्लीट डेटा चाहिए वो सही तरीके से नहीं दे रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर कहा है कि जहाँ पर यूनिक आईडी ये मिल रही है वहाँ से दो, और यूनिक आईडी के बिहाफ पर असेंडिंग करना था। हो सकता है यूनिक आईडी की स्पेलिंग गलत हो, पेस्ट किया हमने यहाँ पर, यूनिक आईडी की स्पेलिंग सही है। तो हमने ऑर्डर बाय कहा था इसको यूनिक आईडी के और डिसेंडिंग ऑर्डर में कहा था, ठीक है। एक बार हम चेक कर लेते हैं, वैसे तो हमने यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं किया है, ठीक है। मुझे एक मिनट चाहिए है चेक करने के लिए। सब कुछ सही है, कभी-कभी जल्दी के चक्कर में गड़बड़ी हो जाती है और शायद आपको पता भी चल गया होगा गड़बड़ी हो हुई क्या है। हम यूनिक आईडी के बिहाफ पर कह रहे हैं डिसेंडिंग करने के लिए, जबकि हमको क्या करना था, आईडी के बिहाफ पर करना था बस, और सारी चीज़ें सही है। चलो एक बार इसको हम रिफ्रेश करते हैं। दिख रहा है आपको छः पाँच चार आ गया, मतलब कि सब कुछ सही था, बस यहाँ पर जल्दी जल्दी में हम यूनिक आईडी ही लिख दिए थे क्योंकि यूनिक आईडी दिमाग में फ्लो में चल रहा था। तो ये सारा डेटा हमको मिल चुका है, मतलब कि सब कुछ एकदम सही टू सही मिल चुका है। तो एक बार हम फिर से कहाँ चलते हैं, कस्टमर प्रोफाइल पे, और यहाँ पे कस्टमर ट्रांजैक्शन हमने ले रखा था जो कि हम यहाँ पर की दिए थे डेटा का, ठीक है। बाकी सारा डेटा हमको सही सही मिल ही रहा है और हमको यहाँ पे ट्रांजैक्शन दिखाने हैं। यहाँ पर वैल्यूज़ हैं ही हैं सबकी सब। हमको क्या करना है, बस स्टेप बाय स्टेप वही सारा डिटेल यहाँ पर शो करा देना है। तो अब इसके लिए ये जो पहली लाइन है, अगर हम चाहें तो इनके लिए कुछ डेटा हम ऑल कस्टमर डिटेल्स वाले टेबल से ले सकते हैं। जैसे कि ये पहला वाला डेटा यहाँ से हम ले लेते हैं, कॉपी किया हमने यहाँ से, यहाँ पर आए और यहाँ पे हमने दे दिया ये, ताकि नंबर जो है वो आ जाए। बाकी जो है इसके लिए हम क्या करते हैं, यही सेम टू सेम सिंटेक्स हमने यहाँ से लिया और ये है यूनिक आईडी के लिए। सो हम यूनिक आईडी के लिए ही दे रहे हैं और यहाँ पे हम सेमी कॉलन लगाना भूल गए थे, ठीक है। यहाँ पर अब क्या करना है, हमको बनाना पड़ेगा डॉलर वैल्यू हमने दिया एंड डॉलर वैल्यू के अंदर यहाँ पर हमने दे दिया सेमी कॉलन। यही सेम टू सेम चीज़ हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं बाकी सब जगहों पर पहले। तो यही है सारी जगह, हमने कॉपी पेस्ट कर लिया, ठीक है। अब हमको जो जो यहाँ पर चाहिए है वो सारी चीज़ें हम लिख देते हैं, ठीक है। और हमने एक भारी गलती की, भारी गलती क्या की, जल्दी जल्दी के चक्कर में टी हेड में ये सारा काम कर रहे हैं, जबकि ये सब कुछ कहाँ करना है, ये सब कुछ करना था टी बॉडी में। कभी-कभी ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं, कभी-कभी ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं। अभी भी देर नहीं हुई है, बस ये कोड यहाँ से कट करना है। हमने इसको कट किया और इसको लेकर आए कहाँ पर, ये टी बॉडी में जो टी आर था यहाँ लेकर आए, ठीक है। और ये जो कोड है ये कोड भी हमने यहाँ से कट किया और इसको हम सिंपली लेकर आए जहाँ पर हमारा टी आर बंद हो रहा था यहाँ पर, ठीक है। अब सब कुछ ठीक है।
तो अब सबसे पहले तो हमें ये सही करना है, तो हम इसको सही करते हैं। यहाँ पर एक टीडी हमको और चाहिए है, तो हम एक और टीडी ले लेते हैं। देन क्योंकि हमारे पास जो डेटा आने वाला है वो आ, कितने सारे डेटा है, नंबर है दो दो चार दो छः सात डेटा चाहिए हमको, तो दो दो चार दो छः सात डेटा हो गया, ठीक है। अब सबसे पहले हम इसको डिलीट कर देते हैं बीच का कंटेंट, ठीक है, और कॉपी पेस्ट करते हैं। ओहो, <clears throat> वहाँ से हम लेकर आना भूल गए, कोई बात नहीं, हम यहाँ पर लिख लेते हैं जो हमको लिखना है, डॉलर वैल्यू एंड सेमी कॉलन, और यहाँ पर पीएचपी का सिंटैक्स बंद हो गया, ठीक है। ये हो गया। प्लस यहाँ पर जो था, यहाँ पर असल में हमको लिखना था dollar I and dollar I के बाद में dollar I plus plus and semicolon. ये तो हो गया किसके लिए, इंक्रीमेंट के लिए। अब यहाँ से चालू होती है हमारी कहानी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यूनिक आईडी के लिए देना है। तो चलो यहाँ से हम यूनिक आईडी कॉपी किए, लाकर पेस्ट किए। उसके बाद में दूसरी चीज़ क्या है, क्रेडिट। तो <clears throat> ओके, हमको डेटा क्रेडिट और डेबिट वाला भी चाहिए था। फिर वही बात आती है कि हम यहाँ पर हमको कंडीशन लगानी पड़ेगी। हालांकि हम कंडीशन लगा सकते हैं क्रेडिट और डेबिट के लिए, क्योंकि अमाउंट जो है हमको यहाँ पर मिल रहा है, लेकिन अगर हम सिंपल वे में चलना चाहें तो हम यहाँ पर अभी जो हमने यहाँ पर कोड लिखा कौन सा, ये वाला, इसकी जगह पर हम चाहें तो वो क्रेडिट डेबिट जो है वो टेबल से लेकर आ सकते हैं, ठीक है। और उसमें ज्वाइन करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस हमें सिंपली सब क्या कहते हैं, एक दो क्वेरियाँ लिखनी पड़ेंगी सब क्वेरी। किसके लिए, जैसे हमने यहाँ पर अभी किया था थोड़ी देर पहले ये वाली क्वेरी, तो हमको यहाँ पे ज्वाइन की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन क्रेडिट और डेबिट जो है वो भी हमको यहाँ पर अलग-अलग फील्ड में मिल जाएंगे। तो हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा वर्क क्या नहीं करना पड़ेगा, यहाँ पर अभी के लिए हमें तोड़ना पड़ेगा इसको, यहाँ पर कंडीशन लगानी पड़ेगी। कंडीशन लगाने में इसका कोड जो है वो लंबा हो। तो मैं ये काम पहले तो आपके लिए ऊपर छोड़ता हूँ कि आप इसको कैसे करोगे। मतलब कि अगर हमें यहाँ पर आ, कमेंट हमने हटा दिया, ठीक है, इसको हम रिफ्रेश करते हैं, अभी एरर देगा लेकिन अच्छा ठीक है, कुछ ज़्यादा ही एरर दे रहा। आपको क्या करना है, फेच करना है कि क्रेडिट और डेबिट में आप वैल्यू कैसे दिखाओ और ये टोटल में वैल्यू कैसे दिखाओ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको करने की कोशिश करोगे और इसको इम्प्लीमेंट करो। हमारा कोड मैंने यहाँ पर स्टॉप किया है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप यहाँ तक कोड खुद से इम्प्लीमेंट करो। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है, कन्फ्यूजन है, एरर है, तो कमेंट करो, मैं कोशिश करूँगा जल्द से जल्द बताने की। ठीक है, फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में हमारे बचे हुए काम को कंप्लीट करने के लिए। तब तक आप कोडिंग करते रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो। जय हिंद, नमस्कार।